आज के वीडियो में हम लोग MS Word के ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में देखेंगे जो आपके वर्क प्रोडक्टिविटी को और इन्हेंस कर देगा और आप अपने ऑफिस में और स्मार्ट तरीके से अपने वर्क को परफॉर्म कर सकते हैं। तो वो कौन सा टिप्स एंड ट्रिक्स है उसको जानने के लिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक का देखते रहें। हम MS Word की सबसे पहले टिप्स की बात करेंगे तो MS Word में सबसे पहले हम लोग सीखेंगे जो कीबोर्ड की मदद से हम कहीं भी किसी भी एप्लीकेशन पे काम कर रहे हो, डायरेक्टली अगर हमको MS Word रन करना हो तो आपको करना कुछ नहीं। जैसे मान लीजिए मैं इस MS Word को यहाँ पे बंद कर देता हूँ और यहाँ पे मैं मोजिला फायरफॉक्स पे काम कर रहा था और सडनली मुझे याद आया जो मुझे MS Word पे काम करना है। तो नॉर्मल आपको करना कुछ नहीं, अपने कीबोर्ड में एक शॉर्टकट यूज़ करना है। सबसे पहले आपको विंडोज़ की दबाना है, इसके साथ ऑल्ट दबाना है, उसके बाद कंट्रोल दबाना है, शिफ्ट दबाना है और डब्लू दबाना है। तो जैसे आप विंडोज़ की ऑल्ट, कंट्रोल, शिफ्ट और डब्लू बटन प्रेस कीजिए, आप किसी भी एप्लीकेशन पे काम करो डायरेक्टली आपका MS Word यहाँ पे रन हो जाएगा। तो इस प्रकार कीबोर्ड शॉर्टकट की मदद से आप डायरेक्टली MS Word को यहाँ पे रन कर सकते हैं। चलिए अब हम ट्रिक्स नंबर टू की बात कर लेते हैं। अब आप MS Word पे काम कर रहे हो और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट में एक स्ट्रेट लाइन चाहिए, तो सिंपली इसके लिए आप इंसर्ट टैब जाते हैं, उसके बाद आप शेप्स पे जाते हुए यहाँ पे जो भी लाइन का स्टाइल पसंद है उस पर क्लिक करते हुए आप यहाँ पे लाइन को ड्रॉ करते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे लाइन कीबोर्ड की मदद से बनाना है, तो इसके लिए करना कुछ नहीं, सिंपली आपको अपने कीबोर्ड से तीन से चार बार माइनस दबा बटन दबा लेना है। One two three four, three या फोर टाइम आपको माइनस बटन दबाना है और उसके बाद सिंपली आपको एंटर बटन हिट करना है। जैसे आप एंटर बटन हिट किया तो देख सकते हैं यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन आपके लिए बन चुका होगा। यदि आप डबल लाइन का स्ट्रेट लाइन लगाना चाहते हैं तो सिंपली आपको करना कुछ नहीं, थ्री या फोर टाइम आपको इक्वल टू दबा लेना है। यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर टाइम मैंने इक्वल टू दबाया और जैसे एंटर बटन हिट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे डबल लाइन का स्ट्रेट लाइन आपके लिए लगाने का काम किया जा रहा है। अब यदि आप यहाँ पे ट्रिपल लाइन का स्ट्रेट लाइन लगाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, सिंपली चार बार हैश बटन को दबा लेना है। देख सकते हैं मैं चार बार हैश बटन को दबाते हुए जैसे एंटर बटन हिट करता हूँ तो देख सकते हैं ट्रिपल लाइन का स्ट्रेट लाइन आपके लिए यहाँ पे लग रहा होगा। उसके बाद यदि आप डॉट डॉट स्ट्रेट लाइन लगाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, थ्री या फोर टाइम आपको स्टार बटन दबा लेना है और उसके बाद कुछ नहीं करना है, कीबोर्ड से आप एंटर बटन लगा लीजिए। जैसे एंटर बटन लगाएगा देख सकते हैं यहाँ पे डॉट डॉट आपके लिए स्ट्रेट लाइन लगाने का काम किया जा रहा है। यदि आप वेव अंडरलाइन लगाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, टैब के ऊपर एक टिल्डी नाम का बटन दिख रहा होगा तो शिफ्ट के साथ इस टिल्डी बटन को थ्री या फोर टाइम आपको दबाना है। उसके बाद कुछ नहीं करना, कीबोर्ड से एंटर बटन दबाना है। जैसे आप एंटर बटन दबाएगा तो देख सकते हैं यहाँ पे वेव अंडरलाइन आपके लिए लगाने का काम किया जा रहा है। तो इस प्रकार आप कीबोर्ड की मदद से जैसा आप यहाँ पे स्ट्रेट लाइन खींचना चाहते हैं कीबोर्ड की मदद से आसानी से खींच सकते हैं। चलिए अब ट्रिक नंबर थ्री की हम बात कर लेते हैं। हम कीबोर्ड की मदद से अलग अलग सिंबल बनाना चाहते हैं। मान लीजिए मैं स्माइली सिंबल बनाना चाहता हूं तो सबसे पहले आपको शिफ्ट के साथ सेमीकोलन बटन दबाना है और सेमीकोलन बटन दबाने के बाद आप ब्रैकेट जो क्लोज करते हैं उस बटन को दबाना है। जैसे आप ऐसा किया देख सकते हैं यहाँ पे आपके लिए स्माइली शेप बन गया होगा। इसी प्रकार आप एंग्री शेप बनाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, शिफ्ट के साथ सेमीकोलन दबाना है और ब्रैकेट शुरू करने वाला आपके स्पेशल करेक्टर में नाइन बटन जो है उसको शिफ्ट के साथ जैसे ही दबाएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके लिए एंग्री शेप बनाने का काम किया जा रहा है।
इसी प्रकार मान लीजिए आप यहाँ पे एरो दिखाना चाहते हैं राइट साइड, तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको टू टाइम माइनस लिखना है, उसके बाद कुछ नहीं करना है, सिंपली ग्रेटर देन बटन दबाना है। जैसे ग्रेटर देन दबाइए, इस प्रकार देख सकते हैं हमारे लिए राइट साइड एरो बनाने का काम किया जा रहा है। अगर आप एरो लेफ्ट साइड बनाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, सबसे पहले लेस देन सिंबल लगाना है, उसका टू टाइम माइनस बटन दबाना है। जैसे आप दबाइएगा देख सकते हैं यहाँ पे आपके लिए लेफ्ट तरफ एरो बनाने का काम किया जा रहा है। अब यदि आप इससे थोड़ा सा थिक एरो बनाना चाहते हैं आप राइट साइड, तो आपको डबल इक्वल दबाना है, उसके बाद आपको सिंपली ग्रेटर देन बटन दबाना। देख सकते हैं थोड़ा सा थिक आपके लिए एरो बनाने का काम किया जा रहा है। उसके बाद यदि आप लेफ्ट साइड में थिक एरो बनाना चाहते हैं, आपको करना कुछ नहीं, सिंपली लेस देन बटन दबाना है और टू टाइम इक्वल टू दबाना है। इस प्रकार देख सकते हैं लेफ्ट साइड हमारे लिए थिक एरो बनाने का काम किया जा रहा है। यदि आप टू साइड एरो बनाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, सिंपली सबसे पहले आपको लेस देन लेना है, उसके बाद इक्वल टू लेना है, उसके बाद ग्रेटर देन लेना है। जैसे आप लेस देन इक्वल टू और ग्रेटर देन लीजिए तो देख सकते हैं दोनों साइड के लिए एरो आपको लिए बनाने का काम किया जा रहा है। चलिए इसके बाद हम लोग सीख लेते हैं जो यदि हमको MS Word में ट्रेडमार्क का सिंबल बनाना तो आपको करना कुछ नहीं, ब्रैकेट शुरू करना है, टी लिखना है, एम लिखना है और ब्रैकेट बंद करना है। जैसे आप ऐसा कीजिए तो देख सकते हैं ऑटोमेटिक आपने जो भी लिखा था वो आपके ट्रेडमार्क के सिंबल में चेंज हो चुका है। इसी प्रकार मान लीजिए हमको रजिस्टर्ड का सिंबल यहाँ पे बनाना है तो आपको करना कुछ नहीं, ब्रैकेट शुरू करना है, आर लिखना और ब्रैकेट क्लोज करना है। जैसे आप ब्रैकेट शुरू करके आर लिख के ब्रैकेट क्लोज कीजिएगा, ऑटोमेटिक आपके लिए यहाँ पे रजिस्टर्ड सिंबल बनाने का काम किया जाएगा। अब मान लीजिए यहाँ पे हमको कॉपीराइट का सिंबल बनाना तो आपको करना कुछ नहीं, ब्रैकेट शुरू करना है, सी लिखना है, ब्रैकेट क्लोज करना है। जैसे आप ऐसा कीजिएगा तो आप देख सकते हैं आपने ब्रैकेट शुरू करके सी लिख के ब्रैकेट जैसे क्लोज किया, ऑटोमेटिक आपके लिए यहाँ पे कॉपीराइट का सिंबल बनाने का काम किया जा रहा है। तो इस प्रकार कीबोर्ड शॉर्टकट की मदद से अलग अलग सिंबल आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। चलिए हम चलते हैं अपने अगले ट्रिक्स की ओर। तो हम बात करते हैं ट्रिक्स नंबर फोर पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कुछ डेटा दिया गया जहाँ पे नेम से पहले मिस्टर लगाया गया और आपको बोला गया सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे मिस्टर को सेलेक्ट करना है। तो नॉर्मली जब आप MS Word में डेटा को सेलेक्ट करते हो तो आपका डेटा वर्टिकली नहीं हॉरिजॉन्टली सेलेक्ट होता है। अब यहाँ पे आपका मिस्टर जो लिखा गया वो वर्टिकली में लिखा गया, जबकि आप MS Word में वर्टिकली डेटा को सेलेक्ट नहीं कर सकते। तो ऐसा करने के लिए करना कुछ नहीं, अगर आप MS Word में वर्टिकली डेटा को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं, अपने कीबोर्ड में ऑल्ट बटन को होल्ड करना और कुछ नहीं करना, माउस को पकड़ के आपको ड्रैग करना है। जैसे आप ऐसा किया देख सकते हैं आसानी से हम यहाँ पे वर्टिकली डेटा को सेलेक्ट कर रहे हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप जो भी करना चाहते हैं आसानी से यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो MS Word में जब भी आपको वर्टिकली डेटा को सेलेक्ट करना हो तो आपको करना कुछ नहीं, कीबोर्ड में, कीबोर्ड में ऑल्ट बटन को होल्ड करना और कुछ नहीं करना, माउस को पकड़ के ड्रैग करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे वर्टिकली डेटा को हम लोग आसानी से सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं, हम अगले टिप्स पे बात करते हैं। चलिए टिप्स नंबर फाइव, यदि MS Word में आप कुछ सीख रहे हैं और कुछ सिखा रहे हैं तो आपको पता है किसी भी ऑप्शन के प्रैक्टिस के लिए आपके पास यहाँ पे टेक्स्ट या आपके पास पैराग्राफ होना जरूरी है। तो MS Word में एक ऐसा फीचर दिया गया जिसके द्वारा आप रेंडमली पैराग्राफ को यहाँ पे सिंपली इंसर्ट कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए करना कुछ नहीं, सिंपली आपको टाइप करना इक्वल टू और लिखना आर ए एन डी और कुछ नहीं करना, ब्रैकेट शुरू करना और ब्रैकेट क्लोज करके जैसे आप एंटर बटन हिट कीजिएगा तो यहाँ पे आपके पास रेंडमली पैराग्राफ आ जाएंगे जिसका कोई मतलब नहीं होगा। इस पैराग्राफ का यूज या तो आप खुद कुछ सीख रहे हैं तो, या किसी को कुछ सिखा रहे हैं तो आप उस पर ऑप्शन के प्रैक्टिस करने के लिए कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैंने इस विडियो में पांच आपको MS Word के टिप्स एंड ट्रिक्स बताए। आशा करता हूं दोस्तों ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे और इन टिप्स एंड ट्रिक्स में आपको पहले से कितना टिप्स एंड ट्रिक्स पता था आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें एवं इसी प्रकार के वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.